हेलो स्कॉलर्स, कैसे हैं आप सब? साइंस के chapter 18 WASTEWATER STORY इस चैप्टर की रीडिंग कर रहे थे हम, और आज के वीडियो में हम इसका टॉपिक 18.4 WASTEWATER TREATMENT PLANT WWTP इसके बारे में जानेंगे। इससे पहले वीडियो में हमने क्या किया था, हमने घर में ही एक्टिविटी करके देखा था कि किसी WASTEWATER को हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं, क्या-क्या प्रोसीजर्स इन्वॉल्व होते हैं इसमें। अब हम एक जो एक्चुअल के वाटर ट्रीटमेंट प्लांट होते हैं, WASTEWATER TREATMENT PLANT होते हैं, उनमें WASTEWATER को कैसे ट्रीट किया जाता है इसको जानेंगे। क्या करना है, treatment of WASTEWATER involves physical, chemical and biological process which removes physical, chemical and biological matter that contaminate the WASTEWATER. जब हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो इसमें क्या-क्या चीज़ें ट्रीट कर रहे हैं, जो फिजिकल इम्प्योरिटीज़ हैं, जो केमिकल इम्प्योरिटीज़ हैं और जो बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज़ हैं, इन तरीके की सारी इम्प्योरिटीज़ को रिमूव कर रहे हैं और इनसे जो वाटर में कंटामिनेंट आ रहे हैं उनको हटा रहे हैं। ओके, सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले क्या होता है WASTEWATER TREATMENT PLANT में, WASTEWATER is passed through the bar screens, large object like rags, sticks, can, plastic packets and napkins are removed. देखिए यहाँ नीचे फिगर में दिया हुआ क्या, क्या होता है, इस तरीके की बार स्क्रीन्स होती, मीन्स आयरन की लंबी लंबी सी बार्स हैं, छड़े हैं, इसके ऊपर से जब पानी गुजरता है तब क्या होता है कि इसमें बड़े-बड़े जो मटेरियल हैं, जैसे आपके, अ, चिप्स और इनके पैकेट्स हो गए, इसके अलावा कोई और कैंस हैं, डंडी है, लकड़ी है, इस तरीके की, इस तरीके की जो बड़े ऑब्जेक्ट्स हैं वो सब इसमें फंस जाते हैं और पानी नीचे निकल जाता है। तो इस तरीके का पहला एक ये फिल्टर हो गया। देन क्या है, देन कहाँ जाता है पानी, then water then goes to a grit and sand removal tank. The speed of the incoming wastewater is decreased to allow sand, grit and pebbles to settle down. उसके बाद वो पानी जो है आगे बढ़ता है एक टैंक की तरफ, जिसमें क्या है, जिसमें इस तरीके की चीजें रिमूव की जाती हैं, जैसे सैंड है, उसमें कुछ पेबल्स हैं, पत्थर हैं, इस तरीके की चीजें जो है वो कैसे होंगी, जब पानी थोड़ा कम स्पीड में जाता है, आगे बढ़ता है, तो धीरे-धीरे सैंड्स जो है वो नीचे सेटल होना शुरू हो जाती है। ओके, उसके बाद क्या होता है, the water is then allowed to settle in a large tank which is slope inwards in the middle. Solids like fishes settles at the bottom and are removed. Okay, क्या करना है, उसके बाद जब टैंक में जाती है तो टैंक किस टाइप का होता है, टैंक आपका इस तरीके का होता है जो नीचे सेंटर में, सेंटर में थोड़ा स्लोपी होता है, मीन्स यहाँ पर इसका सेंटर क्या है, थोड़ा सा डाउन है, तो जितने सॉलिड मटेरियल वेस्ट हैं वो सब आकर के यहाँ पर धीरे-धीरे सेटल हो जाते हैं और पानी आपका ऊपर जो है वो क्या हो जाता है, वो वहाँ पर स्टिल रहता है, काफी देर के लिए इसमें पानी को छोड़ दिया जाता है। ठीक है, फिर इसको कैसे करते हैं, इसको निकाल देते हैं स्क्रैपर के थ्रू, जो नीचे जम गया है उसको निकाल दिया। अब ये जो जमा हुआ है इसको क्या बोलते हैं, that is called sludge. Okay, जब हम स्लज की बात करते हैं तो ये क्या है, स्लज जो है वो कीचड़ की फॉर्म में होता है और ये पानी का एक मिक्सचर होता है, इसमें इस तरीके की सारी इम्प्योरिटीज होती हैं। A skimmer removes the floatable solids like oil and grease. अब क्या है, आपके पानी में ऑयल, ग्रीस इस टाइप की भी चीज़ें हैं और आपको पता है कि ऑयल और ग्रीस ये सब क्या है, ये पानी के ऊपर रहते हैं। ओके, तो आपने नीचे से तो स्लज निकाल लिया, अब ऊपर जो तैर रहा है ऑयल और ग्रीस वो कैसे, वो स्किमर्स जो हैं वो क्या करते हैं, स्किमर्स के थ्रू वो चीज़ें बाहर आ जा रही हैं। जैसे यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ क्या हो रहा है फिगर में देखिए, यहाँ एक साइड में जो बना हुआ है हमारा इस टाइप का और एक यहाँ पर पूरा पानी भरा हुआ है। तब यहाँ से जो पानी आ रहा है वो क्या है, अपने साथ ऑयल और ग्रीस लेकर के आएगा। इसके मतलब जैसे आप देखते हैं ना घर में भी दूध के ऊपर जो मलाई जम गई, आपने धीरे से वो मलाई उतार ली, हाँ, तो इसी तरीके से आपने इस पानी के ऊपर जो ऑयल और ग्रीस था उसको बाहर निकाल दिया। ठीक है, अब क्या हुआ, water so cleared is called clarified water. अब इस तरीके से जो इस टैंक में जो प्रोसेस हो गया, इसके बाद जो पानी आपको मिला है that is called clarified water. Okay, the sludge is transferred to a separate tank where it is decomposed by the anaerobic bacteria. The biogas produced in the process can be used as fuel or can be used to produce electricity. अब जो नीचे स्लज जमा हुआ है उसको आपने स्क्रैप करके निकाला, उसको एक अलग टैंक में इकट्ठा किया। अब क्या होता है, ये स्लज को, ये स्लज जो है डिकम्पोज होता है, जी डिकम्पोज होता है एनारोबिक बैक्टीरियाज के थ्रू। एनारोबिक बैक्टीरियाज क्या होते हैं, एनारोबिक बैक्टीरिया वो होते हैं जिन बैक्टीरियाज को लिविंग के लिए, उनको जो है बढ़ने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है, बिना ऑक्सीजन के वो सर्वाइव करते हैं। तो ये इसको डिकम्पोज कर देते हैं। इस डिकम्पोजिशन में बायोगैस प्रोड्यूस होती है और ये बायोगैस जो है आपको एज ए फ्यूल यूज कर सकते हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं। अब अभी तक के प्रोसेस में आपने क्या किया, बड़े-बड़े उसमें से गंदगी निकाल ली, उसके बाद स्लज को निकाल लिया, ऊपर से ऑयल ग्रीस निकाल लिया, क्लेरिफाइड वाटर आपको मिल गया। अब इस क्लेरिफाइड वाटर को कैसे आप प्रोसेस करेंगे आगे, air is pumped into the clarified water to help aerobic bacteria to grow. देखिए एरोबिक बैक्टीरिया और एनएरोबिक बैक्टीरिया में क्या डिफरेंस है वो भी यहीं बता देता हूँ। एनएरोबिक मैंने जैसे बताया वो बैक्टीरियाज होते हैं जिनको ग्रो होने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, बिना ऑक्सीजन के वो ग्रो कर सकते हैं। और एरोबिक बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत है। तब अब जो ये स्लज, ये जो वाटर हमारा क्लेरिफाइड वाटर है, इसमें हम एयर पंप करते हैं। एयर पंप करते हैं कैसे, उसको हम aerator बोलते हैं। aerator क्या है, उसके अंदर हवा को पंप करता है या उसको काफी देर तक इस तरीके से घुमाता है कि उसके अंदर हवा मिक्स हो सके।
ओके, उससे क्या होगा, उसके अंदर जो एरोबिक बैक्टीरिया हैं वो ग्रो करेंगे, उनको ऑक्सीजन मिलेगी। नीचे यहाँ पर एक जो इंडस्ट्रीज में aerator यूज होता है या WWTP plant में जो aerator यूज होता है उसको दिखाया गया है। ओके, ये aerator जो है हवा को उसमें पानी में मिक्स कर रहा है जिससे एरोबिक बैक्टीरिया ग्रो कर सके। ये एरोबिक बैक्टीरिया ग्रो, ग्रो, ग्रो करके क्या करेंगे, ये जो है आपके ह्यूमन वेस्ट हैं, फूड वेस्ट हैं, सोप्स और अदर अनवांटेड मटेरियल्स हैं, उनको जो है कंज्यूम करते हैं, वो उनको खाते हैं। ओके, उसके बाद क्या होता है, उसको कंज्यूम करने के बाद after several hour the suspended microbes settle at the bottom of the tank. फिर वो क्या है, ये सारे जाकर के नीचे स्लज की फॉर्म में नीचे इकट्ठे हो जाते हैं। ठीक है, the water is then remove from the top. अब आपने जो पानी है उसको ऊपर से निकाल लिया, फिर से आपको जो स्लज मिला वो आपको नीचे बॉटम में मिल गया। अब ये जो स्लज है this is called activated sludge. क्यों? क्योंकि इसमें जो एरोबिक बैक्टीरियाज थे उन्होंने इसको जितने आपके वेस्ट मटेरियल्स थे उनको जो है कंज्यूम किया है और उसके बाद में वो सस्पेंडेड माइक्रोब्स की फॉर्म में है। ठीक है, ये एक्टिवेटेड स्लज जो है इसमें मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है वाटर होता है, 97% वाटर होता है। The water is remove by sand drying beds और मशीन्स। फिर इसमें का जो पानी है उसको सैंड ड्राइंग बेड्स बोलते हैं। सैंड के ऊपर डाल दिया, धीरे धीरे पानी उसमें से नीचे निकल गया, या कुछ मशीन्स होती हैं उसके थ्रू इसका पानी निकाल देते हैं। अब ये जो ड्राइड स्लज है, मीन्स ये स्लज, सूखा हुआ स्लज जो है वो मैन्योर की तरह काम आता है, खाद की तरह खेतों में उसको यूज कर सकते हैं। Dried sludge is used as manure, returning organic matters and nutrients to the soil. तो इसके अंदर जो आपके WASTEWATER के अंदर ऑर्गेनिक मटेरियल, मटेरियल मैटर्स थे, न्यूट्रिएंट्स थे, वो आपको वापस से मैन्योर की फॉर्म में मिल गए। अब आप उसको सॉइल में वापस ले सकते हैं। ओके, अब ये जो वाटर है जो अभी आपको यहाँ aerator के बाद मिला है, ये क्या है, the treated water has a very low level of organic material and suspended matters. It is discharge into a sea, a river और इनटू द ग्राउंड। अब इसमें बहुत कम गंदगी रह गई है, जितने ऑर्गेनिक मैटर्स थे उनको निकाल दिया आपने, सस्पेंडेड मैटर निकाल दिए। अब इसको आप नदी में, समुद्र में या ग्राउंड पे छोड़ सकते हैं। कई बार और कुछ इसमें क्लीनिंग करनी पड़ती है, क्या, क्या करना पड़ता है, nature clean up, clean it up further. Nature इसको अब, अब फर्दर ये जब सी में जाएगा या नदी में जाएगा तो ये क्लीन हो जाएगा। Sometime it may be necessary to disinfect water and chemicals like chlorine and ozone before releasing it into the distributing distribution system. कई बार इसको जो है और केमिकली रेक्टिफाई करने की जरूरत पड़ती है, तो हम इसमें क्या करते हैं, क्लोरीन या ओजोन मिक्स करते हैं। क्लोरीन और ओजोन भी इसको डिसइंफेक्ट करता है। ओके, तो ये भी याद रखिएगा।
टॉपिक क्या है? Become an active citizen. Active citizen क्या होता है? एक्टिव सिटीजन वो होता है जो अपने आसपास चीज़ों के लिए अवेयर रहता है कि कहीं कुछ गलत हो रहा है, कहीं कुछ सही हो रहा है, वो सारी चीज़ें उसको पता रहती हैं और उसमें वो हमेशा हमेशा पार्टिसिपेट करता है। तो अभी हम बात कर रहे हैं WASTEWATER की, तो WASTEWATER को लेकर के भी आप एक एक्टिव सिटीजन बन सकते हैं। कैसे बन सकते हैं कि आप जो है उसको वेस्ट को कम जनरेट करें। Waste generation is a natural part of human activity, ये नेचुरल है, ह्यूमन एक्टिविटी में कुछ ना कुछ वेस्ट जनरेट हो, होगा, but we can limit the type of waste and quantity of waste produce. But हम इसको थोड़ा सा लिमिट कर सकते हैं। आप अगर अपना पूरा दिन में दिन में आपने कितना वेस्ट जनरेट किया उसको अगर कलेक्ट करें और उसको जो है उसमें देखें कि क्या-क्या वेस्ट ऐसे थे जिनको मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, तो आप देखेंगे कि आप बहुत सारा वेस्ट ऐसा है जिसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, आगे फर्दर उसको जनरेट नहीं करेंगे। ओके, अब आपको इसके अलावा क्या करना है? इसके अलावा कई बार जो है आपके आसपास आपने देखा होगा कि ड्रेन्स हैं, ओपन ड्रेन्स हैं, उसमें से स्मेल आ रही है। इवन रेनी सीजन में the situation worsen in the rainy season, जब ड्रेन्स जो हैं आपके आसपास के नालियाँ जो है ओवरफ्लो करने लगती हैं, गंदा पानी पूरा सड़क पे भर जाता है, ठीक है, आपकी रोड क्या बन जाती है, मड पुल बन जाती है, पूरे कीचड़ का एक तालाब बन जाती है। तब क्या होता है, सिचुएशन बहुत खराब हो जाती है। ये हेल्दी कंडीशन नहीं है, हाइजीनिक नहीं है, मक्खियाँ मच्छर सब पैदा होते हैं इसमें। ओके, तो you can be an enlightened citizen and approach the municipality और द ग्राम पंचायत। आप अपनी म्यूनसिपलिटी में या ग्राम पंचायत में अप्रोच कर सकते हैं और उनको कह सकते हैं कि ये जो ओपन ड्रेन्स हैं इनको कवर किया जाए। ठीक है, अगर आपके आसपास कोई सीवेज ऐसा जनरेट कर रहा है आपके पड़ोसी और उसकी वजह से गंदगी फैल रही है, तो आप उनको भी बोल सकते हैं कि सर आप इसको जो है कंट्रोल कीजिए, ये हेल्दी नहीं है, हाइजीनिक नहीं है, ओके, इससे बीमारियां फैलती हैं। ठीक है, तो इस तरीके के अवेयरनेस होने चाहिए। एक यहाँ ब्लू बॉक्स में एक इंफॉर्मेशन है, ये क्या इंफॉर्मेशन है? सबसे पहले बूझो भी कुछ कह रहा है, the water in a river is clean naturally by the by process that are similar to those adopted in a waste water treatment plant. जो रिवर है, नदियां हैं, उन, वो जब बहती रहती हैं तो उसके अंदर क्या है कि वाटर जो है हमेशा नेचुरली प्रोसेस होता रहता है, ट्रीटमेंट होता रहता है। जो हम W T T, W W T P plant में कर रहे हैं वो रिवर्स में हमारे नेचर में ऑलरेडी अवेलेबल है, रिवर्स में वाटर अपने आप ही क्लीन होता रहता है। यहाँ पर यह जानना बहुत जरूरी है, it has been suggested that we should plant eucalyptus trees all along sewage pond.
These trees absorb all surplus wastewater rapidly and release pure water vapor into the atmosphere. जो यूकेलिप्टस प्लांट होता है वो क्या होता है कि वाटर बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, तो कई लोग उसको अपने आसपास या खेतों में लगाना पसंद नहीं करते हैं। तो क्या करेंगे यूकेलिप्टस प्लांट का, अब कहीं पर अगर WASTEWATER का पॉन्ड है, कोई ऐसा, ऐसी जगह है जहाँ पर सारा WASTEWATER इकट्ठा हो रहा है, ठीक है, अगर हमने क्या बताया था कि जहाँ पर अगर सीवरेज सिस्टम नहीं है तो वहाँ पता कीजिए कि लोग इस WASTEWATER को कैसे डिस्पोज ऑफ करते हैं। हो सकता है उस गांव के किनारे या शहर के किनारे कोई बड़ा गड्ढा हो, तालाब हो, वहाँ जाके वो पानी इकट्ठा हो रहा है, सीवेज पानी, ठीक है, तो आप उसके आसपास यूकेलिप्टस पेड़ लगा सकते हैं। उससे क्या होगा, वो यूकेलिप्टस ज़्यादा से ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब करेगा और फिर ट्रीज क्या करते हैं, उसी वाटर को जो एक्सेस वाटर होता है उसको ट्रांसपिरेट करते हैं, इवोपरेट करते हैं और वेपर की फॉर्म में वो एटमॉस्फेयर में आ जाता है। तो ये नेचुरली आप उस वाटर को ट्रीट कर लेंगे, ओके, और फ्रेश वाटर जो है वेपर की फॉर्म में एटमॉस्फेयर में आ जाएगा और ये जो आपका WASTEWATER था वो वहाँ से चला जाएगा, ठीक है। तो ये कंडीशंस थी। इसके अलावा हम लोगों की डेली प्रैक्टिस में क्या होना चाहिए, उसके लिए क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है 18.5 बेटर हाउस कीपिंग प्रैक्टिसेस। जो हम अपने घर में साफ सफाई और ये सब करते हैं उसमें कुछ चीज़ें, कुछ आदतों में अगर हम सुधार कर दें तो भी हम बहुत चीज़ें इसमें जो है हेल्प कर सकते हैं WASTEWATER को जनरेट होने से बचाने के लिए। ओके, तो इस टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Till then bye.